हाई एवरिवन मेरा नाम है हर्स और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले पाइथन के बारे में यह हमारा पाइथन का लेक्चर नमबर 6 है इस वीडियो में हम सीखेंगे कि लिस्ट क्या होता है तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लिस्ट के बारे हैं तो लिस्ट basically होता क्या है अगर हमको बहुत सारे नाम एक साथ store करना है तो हम जो है उसकी list बनाते हैं जैसे हम string में एक नाम store करते थी और हम अगर हमको कहीं पे 10-15 string store करना है तो वहाँ पे हम list बनाते हैं तो विस्ट हम बैसिकली जो है रोज अकसर बनाये करते हैं अगर हम कुछ सम्मान चाहिए था हम जो बैसिकली जो लिस्ट बनाते हैं उससी तरीके से यह लिस्ट होता है तो अब बात आते हैं कि लिए क्याको रूल है जैसे हमारे लिए वैरियेबल बनाने क्लिए कुछ रोल चाहे जो हो इसी तरीके का कारेक्टर हमारे लिष्ट के अंदर आ सकता है तो देखते हैं इसमें क्या लिख्या है इन पाइफन प्रोग्रामिंग लिष्ट इस और हमार प्रॉर आउसमीं हमको स्कॉर ब्राक्ट है और हमारे पास इतने अलमेंट हमको सब काहरे चलते तो इसमें यहां पे बताया गया है कि हम कौछ भी लिया है चाहे लिए नेयिया है तो यह हमारा empty list हो गया और यह हमारा दूसरा list है इसमें हमने देखी integer लिया है 1, 2, 3 और इन सब को comma से separate किया है और यह हमारा तीसरा list हो गया इस list में हमारे पास integer है string है हम इसमें decimal भी ले सकते हैं जैसे 3.4 हो गया 4.5 हो गया तो अब हम एक list बनाके देखते हैं कि list होता क्या है तो मैं अपने list का नाम ले लेता हूँ x equal to जैसे जो जो चीजे हमने सीखे तो उसको हम यहाँ implement करेंगे एक square bracket होना चाहिए उसके अंदर हम जो चाहें integer हो गया और चाहें तो कोई नाम string हो जाए है तो string हो गया और चाहें तो कोई decimal decimal मतलब 1.3 हो गया देखिए इन सब को मैं अगर x को print कर देता हूं तो देखिए यह यह जो आया हमारा बाहर यह हमारा जो है list हो गया list मतलब हम जितने elements चाहें उसको square bracket की अंदर जो है जाके आसानी से लिख सकते हैं तो आगे आता है हमारा list comprehension list comprehension list बनाने का एक बहुत ही आसान और बढ़िया तरीका है तो जैसे हमको बहुत बड़े list बनाने और हम बैट के सब कुछ type नहीं करना चाहते तो हम वहाँ पर list comprehension की मदद ले सकते हैं list comprehension की मदद से हम बहुत बड़े list को जो आसानी से लिख सकते हैं इसको लिखने कली हमने देखी एक नया list लिया और नया list का नाम हमने new underscore list ले लिया और पहले हमको यहां पर expression लिखना expression मतलब जो function हम यहां यूज करना चाहते हैं अब हम आ चुके हैं आइडल पर अब हम यहां पर एक छोटा सा code बनाके देखेंगे के list comprehension होता क्या है पहले हम normal एक list बनाते हैं देखें मैंने यहां पर एक normal list बना रहा हूं यहां पर मुझको क्या करना है 2 का table जो है पूरा लिखना है 2,6,8,10 ऐसे मैं लिखता चला जाओंगा तो यह टाइप होता चला जाएगा लेकिन अगर मैं कहूं कि मुझे लिखना नहीं है और मुझको यह 2 का table जो है पूरा 40 तक चाहिए इसको मैं कैसे करूंगा तो सिंपल साहं को एक लिस्ट बनाना है उसका नाम में टीवल रखतेता हूं एक को लटू और यहां पर हमको स्क्वार ब्रैकेट जैसे बनाना था तो हम सिंपल से हां पर ब्रैकेट ले लेंगे और इसके अंदर एक यहां फॉप फॉर लूप लगा देंगे फॉर एक्स इन रेंज क्या 20 वन इंड करके अब इसको में कर देंगे अब यहां पर हम टेबल अगर प्रिंट करेंगे तो देखी आसानी से 40 तक हमारा जो है ये लिष्ट के अंदर ये सब आसानी से आ गया तो अब हम लिष्ट का एक और example देखते हैं अगर हम से कोई कहा देता है कि आपको एक लिष्ट बनाना है और लिष्ट के अंदर by x for x in range 501 और simple इसको run करके number देखें ये हमारा 500 तक counting पूरा number लिष्ट के अंदर आ चुका है कितने असानी से तो लिष्ट compression के हम लोग मुदत लेते हैं जब कोई बहुत बड़ा लिष्ट हो और उसको हमको जो है असानी से बनाना हो तो आगे चलते हैं इसमें आता है लिस्ट में 30 जैसे हमने श्ट्रिंग पड़ा से आई स्ट्रिंग में कई सारे में 30 जैसे एप इंसर्ट सौर्ट पॉप क्लियर रिवर्स अभी में आडल पर जाके देखेंगे कि यह सब वर्क कैसे करता है और यह हम को कैसे लिश्ट बनाने में मदद कर सकते हैं तो अब हमाद चुके हैं अपने अडल पर यहाँ पर हम पहले एक लिस्ट बना लेते हैं लिस्ट में हम ले और नंबर जो है इंसर्ट कराना था तो मैं कैसे करूँगा वो नंबर इसमें इंसर्ट तो वहाँ पे हम यूज करेंगे एपेंड का x.append और simple इसमें जो नंबर हमको प्रिंट कराना है 5 इंटर कर देंगे और यहाँ अब हम x करेंगे देखें यहाँ पे 5 आ गया append का यूज करने से जो नंबर हम यहाँ इंसर्ट करना चाहें वो जो सबसे last पीछे जाके वो नंबर जाके लग जाएगा जिसे यहाँ पे 1,2,3,4 है मैं अगर यहाँ पे 5 लिखा तो यह नंबर जाके यहाँ पे 4 के पीछे 5 पे लग गया अब मैं इसमें कुछ और जो है इंसर्ट कराना चाहूं तो x.append और मैं यहाँ पे 45 करना चाहूं तो 45 और मैं अगर अगर इंटर किया और x अब यहाँ पे रन किया तो देखें यह 5 की पीछे जाके 45 लग जाए अगर हम append का यूज करेंगे तो जो लिख्ट हमारे पास रहे रहेंगा जैसे हम सिंपल करते एक हां डॉट इन्सर्ट is a इक है और और बैंनी डूल पोले पोजीशन पर हमको ओनंबर लगाना है इस वहेंब दूसरे पर लगाना है तो फिर कॉ और उस जगह पर हमको क्या लिखना है हम को लिखना है वहां पर 65 और सिंपल में सको run कर देंगे अब यहां पर X print कर देंगे तो देखें यहां पर हमारा 0123 के जगहां पर 65 आ गया अब आगे आता है हमारा sort method, sort method क्या होता है, पहले हम एक्स equal to square bracket के अंदर जाके हम कोई भी number कहीं पे बिलिक्स लेते हैं और जो उसको कोई sequence में नहीं लिख रहे हैं कि कौन सा कहां पे है, तो sort का का काम होता है कि जो भी हमारा list है, उसको ascending order में जो है लाके हमको दे देगा, एक्स.sort और यहां पे हमने इसको इंटर किया, एक्स, तो देखे हमारा जो यह list था, वो ascending order में आ गया है, 13359, यह चाहिए कितना भी बड़ा list हो, वो उसको ascending order में लाके दे देगा, तो अब आगे आता है हमारा pop method, तो pop method क्या होता है, जैसे हमने एक list बनाया, और list में से हम हम चाहते हैं कोई एक elements हम बाहर निकाल के इसको delete कर दें, तो इसके लिए हम pop में दढ़के यूज करते हैं, इसके एक ले लिए, इसके अंदर हम elements रख देते हैं, 12334, तो हम यहां पे देखते हैं ध्यान से, तो हमारे जो 3 है, यह तीन बार, जो हमारे यह 3 है, वो दो है, दो 2 पर आता है, तो यहां पर simple हम इसके अंदर ब्रैकेट के अंदर लिख देंगे 2, और यहां पर run, फिर यहां पर X को कर देंगे, देखें, यह हमारा 1234, यहां से यह एक जो 3 था, वो delete हो चुका है, अब इसके बाद आता है, हमारा clear method, clear method मतलब होता है, simple, अगर हमारे पास को कोई list है, और हम चाहते हैं कि अब यह list हमारा जोए खाली कर दिया जाए, हमारा, अब हमको इस list का काम नहीं है, तो simple हम x.clear कर देंगे, x.clear करने से वो पूरा का पूरा list जो है खाली हो जाएगा, देखें, अब मैं देखें, आप x मैंने print किया, मुझको कुछ नहीं मिल रहा है, अब आगे आता है हमारा reverse method, तो reverse method क्या होता है, तो अब हम देखते है, reverse method क्या है, तो मैं जैसे एक list बना लेता हूँ, v equal to, और bracket के अंदर जाके, 1, 2, 3, 4, simple, यह reverse हम अगर लगा देंगे, तो हमारा जो 1, 2, 3, 4 है, यह हमको 4321 जो है, हमको print करके मिल जाएगा, मतलब यह जो है reverse method क्या करता है, उल्टा कर देता है, सिधा, reverse, reverse, v, देखे हमको 4, 3, 2, 1 मिल गया, अब आगे चलते हैं, अब आगे आता है हमारा index method, index method क्या होता है, तो अब हम बात करने वाले index method के बारे में, तो index method क्या हता है, तो जैसे हमारे पास एक list है, और list में हम जो है अपने बहुत सारे element डाल देते हैं अब हमको यह list मिल चुका है तो अगर मैं जो है पता लगाना चाहता है यह जो मेरा 3 है इसका index number क्या है तो मैं simple यहाँ लिखूंगा x.index और इसको 3 को लिख दिया 3 का मैं पता लगाना तो 3 लिख दिया यहाँ पर 2 इसका index number है 012 तो index का काम होता है कि हमको उस number को लिखने के बाद उसका जो index number है वो मिल जाता है अब आगे आता है हमारा count method तो count method simply क्या होता है अगर हम कोई list बना रहे हैं और इसमें कोई element दो या तीन बार repeat हो गया या फिर कितनी भी बार repeat हुआ और हमको पता लगाना हो कि वह element कितनी बार repeat कर रहा है तो उसके लिए हम को उसके लिए हम सिंपल काॉंट में लगाएंगा और वह हम बता देगा कि कोन element कितने बार repeat कर रहा है जैसे में a list बना लेता हूं L is equal to四 incompet violent कि एक उखरया है 0 – 12 11 11 11 11 11 proceso मुझा पता नहीं कि मैंने इसमें one element कितनी बार डाले और मैं पता लगाना चाता हूं उसमें one element कितनी बार हैंłecुम्ब L.count और जिसको काउंट करना चाहता हूं वन को तो वन यहां पर लिख दूंगा और इंटर कर दूंगा तो इसमें वन इलमिंट 10 बार डाले हमको मिल गया तो काउंट मेथर का यह काम है तो बागी आता है इसमें हमारा list function तो list function हमारे पास इसमें चार दिये गये हैं लेन लिक्स्ट लेन लिस्ट मैक्स लिस्ट मिनिमम लिस्ट और सम लिस्ट तो जैसे हम मेथर्स में यूज करते थे एक्स डॉट करके यूज करते थे इसमें X.use नहीं करना इसमें simple lane से ही start करना है उसमें जो लिखा रहता था जैसे हमारे पास append था तो हम x.append लिखते थे इसमें simple हमको जो है लेन लिस्ट करके जो है Start करना है तो इसको हम देखते हैं आडल अपने तो अपने लिए यहां पर एक लिष्ट बना लेते हैं एक्स और इसमें हम कुछ एलमेंट देते हैं 123 और सिंपल इसको रन कर लेते हैं तो हमको एक लिष्ट मिल गया है अब पहला हमारा लिस्ट वाई एक्वल टू और मैं इसमें काउंट नहीं करूंगा कि यह कितने इसमें इलमेंट मैं जो है डाल रहा हूं वन फोर थ्री टू फाइव सेग्स सेवेन एट तो मैंने यहां पर बना लिया और वाई को मैं यहां पर रन करता हूं यह हमको एक लिस्ट मिल गया लेकि मैं पता करना चाहता हूं कि इसमें टोटल कितने इलमेंट हैं मैं सिम्पल यहां पर लेन हमको पता लगाना है कि उसमें सबसे बड़ा एलमेंट कौन सा है तो वहां पे हम मैक्स लिष्ट का यूज बता देता है कि सबसे चोटा element हमने क्या डाला है minimum और इसमें हम डाल देते हैं y देखे minimum y में हमने सबसे चोटा element 3 डाला था तो हमको 3 मिल गया तो इसके बाद जो आखरी function हमारे पास बचता है उसका नाम है sum list तो sum list का क्या काम होता है अगर हमारे पास कोई list हर वो उसको add करके हम चाहते हैं कि उसको add हो जाए तो इसके लिए हम simple sum और bracket में जिसको add करना चाहते हैं उस list का नाम करके इंटर कर देंगे तो add होके आ जाएगा हमारे पास तो हमारे पास list क्या था 45 32 321 इन सब को हमने अगर add कर दिये तो 101 आएगा तो इसमें आगे आता हमारा for loop list तो जैसे हमने string में पढ़ा था for loop उसी तरीके से लिस्ट में भी for loop का काम वही है जैसे हम string में पढ़ते थे तो for loop क्या करता था हर एक character के पास जाता था string के और उसके उपर अपना condition apply करता था उसी तरीके से अगर हम list में जो है for loop यूज़ करेंगे तो simple हर एक string या फिर हर एक element के पास या फिर हर एक integer के पास जाएगा और अपना condition apply करेगा यसे हमारे पास swift ridge Ferrari print car तो यह जाएगा पहले बार swift के पास तो swift को print करेगा उसके बाद फिर एक client का gap आएगा फिर जाएगा यह तो फिर यह जाएगा Ferrari के पास restrial प्रिंट करेगा है तो इस वीडियो के लिए इतना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी को सीखने को मिला हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और यह वीर्ख को एमने को माईगर गता लिएगा कि